इस weighing scale ने हम लोगों का बहुत साथ दिया है। तो वैसे ये kitchen scale, लेकिन हम लोगों ने इससे jewelry, coins, bars, पता नहीं किस किस का वेट टेस्ट किया। वेट टेस्ट होंगे में भी इनएक्यूरेट, क्योंकि इसका calibration का कुछ नहीं पता, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस पे कोई डेसिमल पॉइंट नहीं था। तो हम जब वेट टॉलरेंस की बात करते थे, it was actually meaningless, क्योंकि हमें डेसिमल का पता नहीं चलता था, प्लस माइनस कितना, कितना MG। But it's finally time to say goodbye to this machine and now let's talk about our new machine, Sad Reacts only. Hello everyone and welcome to my channel. मेरा नाम है वरुण कुमार और मैं हूं आप लोगों का Indian Bullionaire. आपके सामने है एक weighing scale. इसे मैंने Amazon से ऑर्डर करा था on twenty first of April and delivery हमें मिल गई थी ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल को, यानी कि two days from Hyderabad to Delhi. आइए इसे अनबॉक्स करते हैं और उसके साथ साथ जो यहाँ पे प्रोडक्ट्स आप लोगों को दिख रहे हैं, हम उनका भी एक वेट टेस्ट करेंगे, just for an example, just to see कि कैसे परफॉर्म करता है। एक मिनट, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ये बताना चाहता हूं कि YouTube ने मुझे ये बताया कि आप में से 90% के ऊपर लोग वीडियो देख लेते हैं, जानकारी सारे पा लेते हैं, डील्स में भी खरीद लेते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। Can you believe that? आप चाहते हैं कि मैं आप लोगों के सजेशंस के बेस पे वीडियोस बनाऊं, लेकिन आप सपोर्ट नहीं करना चाहते, ऐसा क्यों? Please make sure to subscribe. मुझे बहुत तरीके से हेल्प करता है, एक मुझे मोटिवेट करता है एंड ज्यादा से ज्यादा लोगों को ये वीडियोस पहुंचे उसमें भी मदद करता है। So please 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 video पे जल्दी से लाइक और चैनल पे सब्सक्राइब बटन क्लिक कर दें ताकि और इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। Let's continue with the video now. तो ये रहा हमारा प्रोडक्ट। इसका फुल नेम है Baijnath Premnath notebook portable weighing scale. यहाँ आप देख सकते हो marketed by, model number is A one zero two and ये 2022 का ही मैन्युफैक्चर्ड है। एमआरपी पच्चीस सौ रुपये यानी कि 2500 है, but I show you the invoice. Customer care का डिटेल्स है एंड वन के जी वाला ऑप्शन है ये, will talk about that. And here is the branding, Atom है अपेरेंटली इसका नाम, is Atom one zero two notebook. And यहाँ पर एक सील है, ये वाली तो खुली हुई है। यहाँ पर इन्होंने दिखा रखा है कौन से कौन से वेट में शायद अवेलेबल है। It is available for 600 grams, 2 kilogram, 1 kilogram and 3 kilogram. हमने लिया है 1 किलोग्राम वाला वेरिएंट, 3 वाला मुझे Amazon पे शायद नहीं दिखा, वरना शायद वही ले लेता। सो ये सील सी इट्स ओपनड, ये वाली सील बंद है। Will see how it works. Standard features में दिखा देता हूँ। वेइंग मोड्स है, यानी कि आपका जो मोड नॉर्मल होता है उसमें ये सारी यूनिट्स मैं सब बता दूंगा what they mean. Calibration automatic है, टेयर रेंज फुल कैपेसिटी है, इन सब के बारे में बात करेंगे। ऑटो ऑफ यानी कि अगर चलता रह गया कितनी देर में ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा, विच इज 120 सेकेंड्स, मतलब 2 मिनट। ऑपरेशन टेम्परेचर 10 से 30 डिग्रीज, दिल्ली में बहुत गर्मी है वैसे, पर चल जाएगा। टोटल साइज ये मेंशन कर रखा है। पावर सप्लाई के लिए इन लोगों ने two into triple A batteries mention कर रखा है। आई वॉजंट श्योर कि इसमें इंक्लूडेड है कि नहीं, इसलिए मैं लेकर आया था थोड़े से मार्केट से, जस्ट इन केस इसमें ना निकले। सिंस डिस्क्रिप्शन में मेंशन था कि it's not included, but we'll find out together. तो let's open it from this side only and see what they have to offer. Okay, so do we have batteries? Ooh, we do have something. Oh, we have batteries. That's nice. So even though mentioned था नहीं है, it's good to keep some handy. And, uh, who is it by? Lilian Zing. Okay, I have never heard of this company. Anyways, let's put this to the side and product को निकालो. So I scale, India का scale. Thank you for choosing a product. They have mentioned some details over here about them and thank you for buying. कैसे customer support को contact कर सकते हैं, their website, WhatsApp, 6 months free, 6 months extended warranty. How grab yours today. अच्छा, बेसिकली रिव्यू और जो, um, इनवॉइस है उसकी फ़ोटो यहाँ पे भेजो एंड, uh, आपकी 6 महीने की एक्सटेंडेड वारंटी कर देंगे ये। इंस्ट्रक्शन मैनुअल दिया है फॉर यूजिंग jewelry स्केल। Uh, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है पढ़ने के लिए, so you can read it if you want to, pause the video and read it. जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इन लोगों ने मेंशन कर रखा है वो ये है कि कैलिब्रेटेड ये पहले से है या फिर जब ऑन करते हैं तब calibration हो जाता है। एंड एक्यूरेसी आप यहाँ देख सकते हो 10 मिलीग्राम की है, विच इज 0.01 grams या hundred part of a gram. ये भी मेंशन कर रखा है कि इसे एक फ्लैट सरफेस पे रखना, कोई हवा हवा नहीं हो रही हो because it's very sensitive. And on करके जब वो जीरो जीरो पे आएगा तब उसे प्रोसीड करना। और उसके साथ साथ इन्होंने ये मेंशन कर रखा है कि it is a very high precision analytical balance, so it may show differences in weight of 10 to 50 mg due to light wind, atmospheric disturbances and mobile radiations. तो this is a very awkward moment for us. जैसे jewelry, coins, bars जिसमें वेट टॉलरेंसेस होता है उसमें 10-50 mg is a lot. तो अगर इतना ही इसमें वेरिएशन होगा it means even this is not that much accurate, but time will tell, we shall find out. और ये सिर्फ एक एस्टिमेट के लिए, please do not go by it कि जितना ग्राम इन एग्जाम्पल्स में भी निकलेगा इतना ही होगा, बिकॉज फाइनल वर्ड या फाइनल कॉल जो होती है एक ज्वेलर की स्केल की होती है, या फिर जिसके पास काफ़ी हाई प्राइस और हाई प्रिसीजन वाला इक्विपमेंट होगा, that will be the final जज in the case. One more thing, ये जो कंपनी है it's from Kanpur, that is Uttar Pradesh. Okay, this looks pretty cool. इतने टाइम से उल्टा पड़ा था, आई डिड नॉट नो, ये तो काफी स्मार्ट लग रहा है। It says notebook over here and it actually looks like a notebook. Reverse side पे for domestic use only, for scientific research और investigation purpose. Yes, investigation ही है कि इसका वेट सही है कि नहीं, right. So let's open it up, put the batteries in and start our testing.
तो हमने अपनी नोटबुक को खोल दिया है and my first impression is that the product is of very high quality. This is plastic and इन सब का वेट काफ़ी ज़्यादा है। इस पर एक फिल्म लगी हुई है just like a protective covering and most likely it's made of stainless steel. सो ये प्रोटेक्ट रहेगा थोड़े टाइम के लिए। It's very sensitive scale, so please be careful. What do we have here? We have a screen, on off, tare, PCS and mode. Let's start with on and off. तो इसको आपने क्लिक किया, एट एट शो करता है, कैलिब्रेट कर रहा है। Now it's calibrated. यहाँ पे we have a small circle, we'll see what that means, and we have G over here which means it's grams, and आपका दो decimal places because 10 mg का इसमें accuracy है। That's great. So first let's talk about the mode. Mode यानी कि आपका कौन से कौन से यूनिट ऑफ मेजरमेंट अवेलेबल है, कितने gram, kilogram and stuff like that. We'll see कौन से कौन से यूनिट्स हैं। तो एक बार क्लिक किया, it shows KG, kilogram. So one one thousand of a gram ये आपके पास अवेलेबल है। Click on mode, then you have TL. TL ऐसा लगता है जैसे तोला है, but it's called tael, T A E L. Usually ये चाइना एंड नेबरिंग कंट्रीज में यूज किया जाता है। तो जैसे चाइना में अगर हम वन टी एल की बात करें सो इट्स 36.7 grams. अगर हम ताइवान की बात करें सो इट्स 37.5 grams. हांगकांग की अगर हम बात करें तो 37.8 grams. सो हर एक कंट्री का एक अलग स्केल है। Let's click on mode again. तो यहाँ से आप आगे सीटी पे, CT is carat, not the gold के वाला कैरेट, बट डायमंड का जो होता है वो, to measure the weight of a diamond. तो अगर आपके पास लूज डायमंड्स हैं आप यहाँ रख सकते हैं। वन सीटी यानी कि one carat is equal to 0.2 grams. Let's click on mode again and now you have OZ. OZ मतलब आउंस। दो टाइप के आउंस होते हैं, एक आपका रेगुलर नॉर्मल आउंस होता है जिसमें 1 ounce is equals to 28.35 grams. ये यूज किया जाता है to just weigh let's say घर का सामान एंड स्टफ लाइक that. और आपका दूसरा यूनिट होता है ट्रॉय आउंस, जिसमें एक troy ounce is equals to 31.10 grams, जिसको हम यूज करते हैं to measure let's say bullion coins and bars just like this one. So let's check the next one now. But yes, I don't know कि इसमें कौन सा आउंस है। We will do the test and let's see. So mode को फिर से क्लिक किया, एलबी आ गया। 1 एलबी मीन्स पाउंड। एक एलबी जो होता है 453 ग्राम के आसपास होता है। मोड अगेन, ओ सो यहाँ आप देख सकते हो तोला आ चुका है। एक तोला जो है वैसे 11.6638 grams होता है। तो आप फिर से मोड को क्लिक करोगे वापस grams में आ जाओगे। यहाँ टेयर होता है। टेयर का क्या मतलब है? Let's say मेरे पास एक ये कटोरी है, मैंने इसको यहाँ रख दिया, इसका वेट let's say ये कह रहा है कि 58.49 है। अब मुझे कुछ ऐसा इसमें वे करना है जो मैं सीधा स्केल पे नहीं रखना चाहता, किसी let's say petri dish या कुछ ऐसे जैसे यूज करते हैं उसमें यूज करना चाहता हूँ। तो ये रखने के बाद मैं टेयर को क्लिक कर दूंगा तो उसका वेट जीरो हो जाएगा। अब इसके ऊपर जो हम कोई वेट डालेंगे, let us assume कि इसके ऊपर हमने ये डाल दिया, so this means that this all in one knife is around 53.10 grams. ठीक है, अब मैं इसको हटा दूंगा, so this should ideally show zero. और अगर मैंने इसको हटा दिया तो वो नेगेटिव में आना चाहिए because ये इसका वेट शो कर रहा है। अब टेयर को फिर से क्लिक कर देंगे, if nothing is there तो जीरो शो कर देगा। पीसीएस मतलब पीसेस। अगर आपके पास बहुत सारे चीजें हैं of the same weight, let's say nuts and bolts हैं, सेम वेट है या सिमिलर वेट है और आप उनकी काउंटिंग करना चाहते हो, तो आप पीसीएस को क्लिक करोगे and then you will put those things over there and I think you hold this for a few seconds और उसके बाद इट विल शो कि भैया 25 पीस रख दो। तो 25 पीसेस आप किसी चीज़ के रखोगे, जब आपने रख दिए उसके बाद आप फिर से पीसीएस को क्लिक करोगे, अभी तो कुछ भी नहीं इसलिए एरर शो कर रहा है, बट उसके बाद वो शो करता है कि आप सिमिलर और चीज़ें डालोगे तो कितने और हो गए। 25 के बाद लेट्स से आपने, और आपको कुछ नहीं करना है, आपको 5 और रख दिए तो वो 30 शो करेगा। Similarly it keeps on adding. So it's for those people who actually want to count something and एक एक करके काउंट करना इज नॉट ईजी। सो बहुत कुछ बता दिया आप लोगों को इसके फीचर्स के बारे में। अब फाइनली टाइम आ गया है to weigh these products and let us first start with these silver products. पहले बहुत मेरा मन कर रहा है to start with this MMTC PAMP का तोला जो शो कर रहा है 11.6638 grams. अब सिंस इसमें decimals दो शो कर रहा है यानी कि 11.66 भी शो कर देगा, that's gonna be enough. And weight tolerance का वैसे तो it should be zero nil, यानी कि जितना है उतना ही निकलना चाहिए, बट I don't know कितना शो करेगा। Let's start. सो मैंने यहाँ रख दिया है एंड वो to my surprise it's coming at 11.79। Does that mean positive weight tolerance? I know, let's give it another try. It's a very sensitive scale, तो कुछ भी नहीं कह सकते हम। Now we are getting 11.8 with 79 के आसपास। That means this is positive for sure. If we click on mode और हम तोला तक लेके जाएंगे, uh, what would it give? So this is kilograms, this is tael, carat, ounce, LB pounds and tola. Here you can see it's showing you 1.012. That ideally means कि ये जो है पूरा 11.66 के हिसाब से वे करता है तोला को, and that's a good sign. अब हमारे पास है ये Chinese panda which is from 2020। इसका आप देख सकते हो 30 grams शो कर रहा है। रिवर्स साइड में दिखाता हूँ। Let us weigh this now. वो पूरा का पूरा 30, ना कम ना ज्यादा। I mean that's how I like it. So that's great. I can test it once more. Bam! This thing is working fine right now. I hope ऐसे ही चलते रहे। अब बारी है कैनेडियन मेपल लीफ की, जो कि आप देख सकते हैं ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन फाइनेस का है एंड यहाँ पर मेंशन्ड है 1 oz, this is troy ounce and this is also from 2020। Let's see. वो सो इसमें आपका थोड़ा पॉजिटिव टॉलरेंस आया है, इसका मतलब है कि it is above 31.10, but let's give it another shot. That is a good thing. तो यहाँ पर ये शो कर रहा है। अब टेयर करके, सॉरी, मोड को क्लिक करके let's go to, uh, ounce, T L C T, Ooh, we're getting 1.1. So that means कि ये भी शायद 28.35 वाला यानी कि नॉर्मल स्टैंडर्ड जो आउंस है उसको कवर uh, कर रहा है, उसको फॉलो कर रहा है। But it's okay, we got the idea. वैसे भी हम ग्राम्स में देखेंगे या किलोग्राम में देखेंगे, आउंस में तो हम ज़्यादा नहीं देखते हैं। अब बात करते हैं हम गोल्ड की। ये है एम एम टी सी पैम्प का एक लोटस वाला गोल्ड बार जिसका डिनोमिनेशन आप देख सकते हैं 5 gram triple nine point nine fineness वाला। तो एम एम टी सी पैम्प के प्रोडक्ट्स में जैसे मैंने बोला है जीरो वेट टॉलरेंस होता है, यानी कि जितने के लिए आपने पे किया उतना ही निकलना चाहिए। इनफैक्ट थोड़ा सा ज़्यादा निकल सकता है। Let's see. Okay, so from 5.03 ये आया 5.01 पे, यानी कि 10 mg उल्टा गोल्ड ज्यादा निकला है। Boom, that's also good sign. Let's test it once more. So sometimes you have to give some time, by chance ऊपर नीचे हो रहा हो, just give 2-3 seconds and it's showing around 5.02. इसका मतलब it can be up to 20 mg more gold. Anyways, it's not below 5 and that is the main thing. So boom, once again. Next in line है BRPL यानी कि बैंगलोर रिफाइनरी प्राइवेट लिमिटेड का 1 ग्राम triple nine point nine fineness का gold bar. Let's see how this performs, because अगर मैं आपको सर्टिफिकेट दिखा दूं, यहाँ पे मेंशन्ड है इसका वेट टॉलरेंस है प्लस माइनस ट्वेंटी एम जी, तो 0.02 ग्राम ज़्यादा निकल सकता है या कम निकल सकता है। Let's test it. Bam, we have exact 1 gram. बहुत सारे लोग, मैं बता रहा हूँ, पास्ट फ्यू इयर्स में बहुत लोगों ने मुझे बोला है कमेंट करके कि हमारा 50 mg भी कम निकल गया, किसी का कुछ निकल गया। अब I am not sure कि उनके केस में हो सकता है from time to time weight tolerances कभी डिफ्लेक्शन इतना दे सकती हैं, या फिर when you are going to a jewellery shop and वहां पे उनके स्केल्स अलग तरीके से कैलिब्रेटेड हैं या प्योरिटी टेस्टिंग के लिए, तो ऊपर नीचे चीजें आ सकती हैं वहां पर। It's good to you know go to 2-3 places and वहां जाके एक बार सर्वे तो करो, देखो तो सही कि एग्जैक्टली कहीं और कहीं कम ज्यादा आ रहा हो, 2-3 जगह से पता चलो, जो एवरेज आपको बेस्ट दिखेगा उसमें आपको आइडिया मिल जाएगा। तो लेट्स टेस्ट एक और बार कि ये कितना शो करता है। Boom, we have 1 gram again. One of the most notorious companies जिसमें मैंने सुना है कि हमेशा वेट टॉलरेंस नेगेटिव निकलता है वो मलाबार का है, क्योंकि इनका weight tolerance is up to 50 milligrams यानी कि 0.05 grams and this is plus में भी माइनस में भी। प्लस में तो आपको लगता है ओ वाओ 50 M G extra gold, but minus में आपको लगता है ओ my God 50 M G come gold. तो let's see how this performs. तो ये मलाबार का फ्लावर वाला गोल्ड कॉइन है, आप यहाँ देख सकते हैं। It's a very beautiful coin, frosted golden stuff, and ये आपका है 2 ग्राम का। तो देखते हैं वेट टॉलरेंस किस तरफ को गिरता है।
वो no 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 way, oh fine. तो देखा थोड़ा सेकंड देना की ज़रूरत पड़ती है। And it came as 2 grams exactly, so that is a plus sign from me for now. जिन जिनका नेगेटिव निकला है, I am not sure, maybe जहाँ से उन्होंने वे करवाया था उनका स्केल ज़्यादा सेंसिटिव होगा या फिर सच्ची में प्रोडक्ट जो है नेगेटिव में निकला है। It's a chance, so yes it can happen. Let me test once more, क्या पता नेगेटिव में शो हो जाए। And yes it's showing full 2 grams, यानी कि नो नेगेटिव वेट टॉलरेंस। जितने के लिए मैंने पैसे दिए मुझे उतना ही गोल्ड मिला है, अनलेस ज्वेलर स्केल कुछ और कहता है। अब since I am wearing this bracelet, मैं सोच रहा हूँ वीडियो एंड करने से पहले इसको भी देख लेते हैं। अब ये जो मैंने लिया था, इसकी लिस्टिंग मेंशन थी at around 45 grams, so it's gonna be you know interesting to find out, because मेरा पुराना स्केल जो था वो 47 शो करता था। ये कितना शो करेगा, let's see. Ooh, so it is actually above 45 grams. कम नहीं निकला इसमें कोई weight tolerance. We have approximately let's say 2 gram ज्यादा silver, and that means double plus. Product की प्राइसिंग के बारे में बात कर लेते हैं। एमआरपी शायद 2500 के आसपास था, which was 2500 I think. And Amazon पे ये जो प्राइस अवेलेबल था it was at 1099 rupees. And personally I think अभी तक जितना इसने परफॉर्म किया है इट्स प्रीटी डिसेंट, स्पेशली इस kitchen scale से S F four hundred. Pricing wise obviously ये जो था this was maybe around 300 to 400, not sure exactly, और 7 किलोग्राम्स तक ये वे उठा पाता था। On the other hand this is 1100 रुपए के आसपास एंड ये 1 किलो तक वेट उठाता है। अलग अलग टाइप्स में भी अवेलेबल हैं, यहाँ स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। If you want to buy, description में आपको सारी लिंक्स मिल जाएंगी। वारंटी की अगर हम बात करें तो Website पे तो 6 मंथ्स कैरी इन रिप्लेसमेंट था। अब ये उत्तर प्रदेश में है तो किसी को जाना पड़ेगा इसके लिए, या फिर they gonna solve it online, या we should ship it to them, कैसे होगा टू अवेल वारंटी, इसके बारे में मुझे पूछना पड़ेगा, but will see. For now इसमें 10 डेज का रिप्लेसमेंट अवेलेबल है on Amazon, so you can request that if you have any issues. And with all of that I think it's time to end this video, जिसमें हमने फाइनली आप में से कितने सारे लोग कितने टाइम से कमेंट कर रहे थे please get a better weighing scale, and that was very logical and I thought बहुत एक्सपेंसिव होगा या फिर these things are not accurate at all, but अभी के लिए I can say it was pretty decent. I am happy with the build quality, just look at that. इसका वेट काफ़ी डिसेंट है, कैरी करना आसान है। Uh, ये जो है कैरी करना काफ़ी डिफिकल्ट था, मैंने कभी कैरी नहीं करा, but yes this one is definitely Something you can buy for now. मेरी तरफ से it's a positive sign if you are interested in buying. तो आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप लोगों को पता है क्या क्या करना है। पहले वीडियो को करना है लाइक, फिर करना है कमेंट। कमेंट में आपको बताना है कि कौन सा प्रोडक्ट का आप चाहते हो एक weight test. Let me know जो जो मेरे पास अवेलेबल होगा, आई ट्राई इट। कोई ब्रांड है अगर स्पेसिफिक और कौन सा मेटल है मुझे बताना। Will make some dedicated videos और आगे से आने वाली जो वीडियोस होंगी उसमें will be using this bad boy, this sorry good boy. Please make sure to share this video with your friends and family because बहुत मदद करता है मुझे भी, because I get some views and जो रिसीव कर रहा होगा वीडियो उसको कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलेगी और उसको कुछ नया सीखने को मिलेगा। Final thing is please make sure to subscribe to my channel और साथ में उसकी बेल आइकन है उसको क्लिक कर लो, बिकॉज उसको क्लिक करने के बाद आपको नोटिफिकेशंस मिलेंगी जब भी मैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस डालूंगा, बिकॉज आगे बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियोस आने वाली हैं। You don't want to miss that. So in the end, thanks for watching.